अच्छा जी आज के लेक्षा स्टार्ट करते हैं आपकी बुक टू है आज जो सब्जेक्ट हम स्टार्ट करेंगे फार्मा को गनोजी का चैप्टर नमबर फॉर आखरी टॉपिक का लम कर रहे थे ठीक है जी बाइलोजिकल एवैलेशन इस बाइलोजिकल एवैलेशन के अंद आखरी दो तिन पॉइंट रह गए थे इनको कलियर करते हुए आज हम फिप्ट चैप्टर फार्मा को गनोजी का स्टार्ट करेंगे ठीक हो गया कल आपने देखा कि बाइलोजिकल एवैलेशन जिसमें हमने जो आपकी क्रूड रग है उसकी वैलेशन के लिए ज्यांच पड जानदर कि कोई और जो अलग किया हुआ है उसके उपर करोगे या माइक्रॉऔर करोगे इसी वज़ए से बाइलोजीगल वैलोजिगल ऐसे भी है तिरह हमने कल देखा कि बाइलोजी का लोजी कल एशन या वैलूजी कल से की दो टाइप से हैं एक वांट और ग्रेटिट और चार तरीके से इसको परफॉर्म किया जाता है यानिक इसकी चार टेकनीक से जिसमें से इंटरपो लैज Charlie के लिया था इंटर फैन में हम देख रहे थे तो आपने यह वाले जो जानदा रहा इसको आपने standard medicine दे दी standard medicine मैं example के तोर पे पैनडोल के ग्जैंपल ले रहा हूं अलगा पैनडोल कुरूड रग नहीं है लेकिन आपको समझाने के लिए यह आपने 500 mg की पैनडोल एक ग्रूप वाले को दे दी 500 mg ठीक हो गया 500 mg जब आपने दी आ है तो इससे जो result आया है ठीक है जो कुछ भी finding आई है आप आपने 500 से ज्यादा हमने डोज को ना increase करना है ना decrease करना है यनि कि इसको एक किसम का समय लो कि result को bracket लगा ली bracket का मतलब क्या है कि वो result change नहीं हो सकते क्या जहां पे 500 mg देने के बाद जो result आए उनको note कर लिया बाद में changing आती भी इसको आपने थोड़ी थोड़ी करके medicine देना शुरू करनी है इसमें क्या है कि आपने अपनी panadol जो एक तो standard है जिसको जो हमने A वाले को दिया है आप अपनी company की घर panadol बना रहे हो तो उसको हम क्या कर रहे है कि B वाले जानदार को दे रहे हैं पहले हम 100 देंगे फिर 200 फिर 300 ऐसे आइस्ता इस्ता डोज बढ़ाते जाएंगे और देखेंगे कि किस डोज के उपर जाकर आपके result A के साथ बिल्कुल मैच होने लग जाएंगे तो वह जरूरी है जरूरी नहीं है कि वह 500 miligram भी जाएंगे हो सकता है कि आप का क्यूंकर तरीका का डिफरेंट है मल्टीनेशनल की या जो ब्रैंड की प्रोडक्त है उसकी क्वालिटी डिफरेंट होती है आपकी जो लोकल तोर पर मैनिफेक्चर होती है उनकी क्वालिटी डिफरेंट ठीक है तो यह जो 500 miligram पर रिजल्ट दे रहा हो सकता आपका 700 पर जागी रिजल्ट आए ठीक है तो इस तरह इसको कहते हैं जिसमें आप अपनी प्रोडक्त को थोड़ी थोड़ी मिगदार को बढ़ाते जाते हैं जब तक कि आपका जो रिजल्ट है स्टेंडर के साथ मैच ना करें तो इसको कहते हैं ब्रैक्टिंग बालोजिकल एसे और फोर्थ नंबर पर आ जाता है मल्ट का मतलब एक से ज्यादा यहां पर आपने क्या करना है कि आपने अपनी ड्रग को सिरफ एक या दो जानदारों में इंजर्ट करके एड्मिनिस्टर करके रिजल्ट नहीं नोट करने बलके एक से ज्यादा यानि दस भी हो सकते हैं पचास भी हो सकते हैं सो भी हो सकते हैं तो जो सो जानदारों को आप मैडिसेन एंटर करके रिजल्ट नोट करोगे वह रिजल्ट आपकी प्रोडर्ट के बिल्कुल अथेंटिक और क्लियर रिजल्ट हो यह चार नाम मैंने आपको एक्स्प्लेइन भी कर दिये अगर आपको नहीं समझ तो आप फिर इसको ऐसे ही याद क लो- मैचिंग-, बैलोजीकल ऐसे, इन्टरपलस्ट ररैक्टिञ्व और मल्टीपल, क्योंकि यह बहुत वास्ट किसम लेंठी किसम के टॉपिक्स हैं लेकिन उन्स कोशिश किया है कि आपको याद करने के लिए जितना आपको समझाना चाहा, समझ आज आजाए उतना आदिया तो यह आपका फोड चैप्टर हो गया नेच्ट जो आज हमने देखना था चैप्टर नमबर 5 आपका था आप लोग ने बखुदी वाकिफ हो गए जाइम से आप लोग ने नाम सुना होगा ठीक है आपने देखा होगा कि एक सिक्वेंस के अंदर चलते हैं ठीक है चाप्टर चोटा सा है यह खत्म होके सिक्स स्टार्ट कर लेंगे उसकी वज़ा यह कि जब सिक्स स्टार्ट हो गया ना सिक्स को कमस कम भी एक मंथ लगेगा बात समय जाए एक सिक्वेंस में अगर चल रहे हैं तो इसको फिर देख लेते हैं बाकि सब भी क्लास तो मुझे कोई तराग नहीं मैं इस वज़ा से कह र तो फिर थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि नहीं जी दुबारा से पढ़ना है हमने इस वज़ा से अच्छा जी एंजाइम्स के बारे में आप लोगों ने जो नाइन टेंट क्लास में सुना होगा है वो यह सुना है नंबर एक एंजाइम्स जानदारों के अंदर पर ड्यूस होते हैं कभी भी बेजान या लिबाटरी के अंदर एंजाइम हम त्यार नहीं कर सकते थीक हो गया तो एंजाइम्स की पहले सूसिएत यह है कि ये जानदारों के अंदर पयदा होते हैं बंते थीक है नंबर दो एंजाइम्स हमारी बॉड़ी के अंदर जो बाईो-जी कल रियक्शन होते हैं अन्बॉष्ट करते हैं बूष्ट का मतलब टेज करना थिक हैं दो प्रॉपर्टीज होगी फिर दुबारासे बोल रहाँ रहाूं trader चांदारों के अंदर बनते हैं नमबर एक नमबर दो यह हमारी बोड़ी में जो होने वाले biological या byo chemical reactions हैं उनको boost करते हैं उनको बूस्ट करते आपको चुटकियों में याद हो जाएगे क्या है तो enzymes जानदारों में produce होते हैं living things में और इनका काम है biological reactions को तेज करना और ये protein nature के होते हैं ठीक हो गया अब अगर एक A plus B ये reaction करके अगर A B बना रहे हैं ठीक है A B कठा तो अगर इनको अपने तोर पर ये reaction करने दें तो ये कमज़कम एक गंटा लेंगे अगर enzyme की मजूद्गी में ये reaction हो तो ये एक minute लेंगे यानि इतना फरक डालते हैं ये enzyme बास समझ आए तो इसका मतलब ये बूस्ट करते हैं ये reaction को तेज करते हैं लेकिन ये उन reaction को तेज करते हैं जो biological हमारी body में होते हैं लेकिन ये body से बाहिर भी reactions को तेज कर देते हैं लेकिन कौन से reactions होंगे जो body के अंदर हो रहे हैं अगर वही वाले बाहिर हो रहे होंगे तो यह भी उनको भी यह तेज कर सकते हैं कैसे करेंगे यह भी आगे डिटेल में पढ़ेंगे अभी सिर्फ आपके लिए डेफिनेशन फिर क्या बनेगी अन्जाइम्स केन बी डिफाइंड आज इस आज़ी कैटलिस्ट ठीक है अब लफज कैटलिस्ट आगया कैटलिस्ट के लिए जरूरी नहीं है कि इंसानी जिसम में हो! इंसानी जिसम में नहीं हो कैटलीस्ट लबॉर्टरी token के अंतर मसाल के तोर्थ पर आपने एकophone देखी होगी जिसमें आपने देखा होगा है HCl रीक्शन करता है नभीधिन औरte We Authent तो यह दोनों ने रेक्शन करके जो रेसल्ट बनाते वो नमग होता है एंड एसी आई तो यह अगर यह डेक्शन देखा जाए यह डस मिनिट लेता यह कि सात मिनिट लि रहा इतना यह ले रहा है लेकिन अगर आप इसके अंदर Aluminium Metal है Aluminium इसके मजूदगे में अगर आप यह reaction कराए है तो यह reaction seconds में होने ही लग जाएगा समझागी है यह जो Aluminium है यह क्या है Catalyst और यह जो reaction हो रहा है HCl प्रस NUH यह Laboratory के अंदर हो रहा है इसलिए आपको Catalyst का भी पता चल गया कि Catalyst basically आपको और गैनिक और इन और गैनिक का पता है कि और गैनिक ऐसे सबस्तांस होते हैं जिसमें कार्बन और हाइट्रोजन कठी मजूद हो जैसा कि आपके पास CH4 यह मिथेन है जैसा कि आपके पास गूलुकोज है गूलुकोज C-H-O ठीक है तो C-H-6 H-12 O-6 यह फार्मूला गूलुकोज का है तो जिसमें C-H कठे हों उसको कहते हैं और गैनिक और जिसमें यह C-H लैद लैदा हों उनको कहते हैं इन और गैनिक जैसा कि कार्बन डियोक्साइड और वाटर और इस तरह और भी बड़ी चीज़ें ठीक हो गया तो Catalyst जोंस हैं यह इन और गैनिक होते हैं अगी बाद समझें Catalyst इन और गैनिक होते हैं और यह लैब में मजूद जो रेक्शन्स हैं उनको फास्ट करते हैं इसका मतलब Catalyst रेक्शन्स को फास्ट करते हैं इसी बेस पे हम Enzyme को भी कहते हैं यह भी Catalyst हैं लेकिन कौन से Catalyst क्योंकि यह हमारी बोडी में बनते हैं जानदारों के अंदर बनते हैं तो इसलिए इनको कहते हैं Biological Catalyst ठीक हो गया तो यहां पर डेफिनिशन में आप दुबादा से पढ़नों अब आपको समझ आ जायानी चाहिए दीजादी Catalyst of Biological System यह Biological System के Catalyst है बैटर प्रडूस्ट बाइविंग सेल जो लिविंग सेल प्रडूस्ट करते हैं विच आर कैपेबल ओफ Catalyzing Biological Reaction जो capable का मतलब है काबल होना जो इस काबल है Catalyze कर सके Biological Reaction को Catalyze का मतलब तेज करना ठीक है? और Catalyze का मतलब तेज करना तो यह Biological Reaction को तेज कर से ठीक होगा? एक Definition यह है अगर आपको यह सान लगते है यह कर लो और दूसरी मैं पढ़ने लगाँ अगर वो लगती है तो वो कर लेना अब वापस चलें Catalyze के बारे में आपको मैं बता चुका हूँ Catalyze के होते है अब एक चीज जो इस डिफरेंस अब भी मैं आपको बता चूँ आगे चलके मज़ीड डिटेयल में डिफरेंस भी देखेंगे आपको मैंने शुरू में कहा कि अंजाइम परोटीन नेचर के होते हैं लेकिन जो Catalyze होते हैं ना यह इन और्गैनिक होते है ठीक है परोटीन आपकी बोड़ी में और्गैनिक है लुटाइम उसे हैं वो एक रियक्शन का अगर बार बार करुते जाएंगे नाकुरते जाएंगे तोवकत के pork हती है और झाम एक टाम आता है जब enzyme की protein बिल्कुल तूप जाए तो enzyme बेकार हो जाए थे खत्म इनकी जगा नए enzyme बनते हैं ठीक है तो इसलिए enzyme की एक limit होते हैं लेकिन जो catalyst होते हैं ना जैसे कि aluminium का जिकर किया तो यह जितने मज़ी आप reaction करा दो इनकी सेथ पर कोई फरक नहीं पड़ता इनका काम सिर्फ reaction को तेज कराना यह reaction में शामल नहीं होते हैं तो इन और्गानिक नेचर के हैं तो इसलिए यह खराब नहीं होते हैं तो इसलिए यह भी chemical reaction बूस्ट करता है लेकिन chemical reaction में फुद इस्तमाल नहीं होते हैं जैसा कि मैंने भी आपको बताया आपको इन्जाइम जोंसे हैं उनको बालो जीकल कैटलिस्ट कहते हैं यह की तरह काम करते हैं यह नी रेक्शन को तेज कराते हैं इसका मतलब सारे के सारे enzyme catalyst है क्यों कि ये सारे reaction को तेज कराते हैं लेकिन सारे के सारे catalyst enzyme नहीं हो सकते क्यों के catalyst हमने भी पढ़ा inorganic nature के हैं तो enzyme तो होते ही organic है protein है तो catalyst enzymes नहीं हो सकते enzyme catalyst हो सकते understand हो गया अब आगे चलो organic और inorganic substance के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ में जो डिफरेंस ता वो बता दिया लेकिन आपकी book में थोड़ा सा different करके बताया हुआ है लेकिन अगर आपने मेरी बात को समझ लिए ना organic और inorganic तो आपको ये कभी भी नहीं भूलेगा लेकिन आपकी बुक में थोड़ा सा ये difference ता confusing सा है आल दी chemical that contain only carbon और कार्ड organic ठीक है जिन में सिर्फ carbon होता है उनको organic कहते हैं आल दी कहते हैं नोड कंटेनिंग carbon जिन में carbon नहीं होता है उनको inorganic कहते हैं अब ये थोड़ी सी confusion ही है कि carbon dioxide साइट CO2 अब CO2 में तो carbon है या फिर वह इन और गैनिक है वह समझाई है तो authentic definition जो organic की और इन और गैनिक यह है कि और गैनिक ऐसे compound जिन में carbon और hydrogen कठे हो इन और गैनिक जिन में carbon hydrogen कभी भी कठे नहीं होते हैं ठीक है जी नीचे आपके सामने एक और definition है substrate enzymes substrate उसके उपर action करके उसको product में बदलते हैं यह बात भी आपने याद रखनी है substrate को product में बदलन enzymes का काम है जैसा कि यह आपको picture में दखाया गया है कि आपके पास यह blue shape का एक enzyme है अब हर enzyme specific होता है खास होता है अपनी product के लिए substrate के लिए जैसा कि यह enzyme है इसकी आगे आप shape देखो यहां पे जहां भी active site लिखा है ना यहां पे वही substrate relate फीट होगी जिसके लिए enzyme बना है मसलां यह enzyme Enzyme सुक्रेइज लिखा होगा है तो यह सुक्रोज के लिए बना है सुक्रोज क्या है आपके घर में जो चीनी होती है ना उसको सुक्रोज करता हूं lesson को अपने अंदर करेगा जासा कि देखो दूसरी स्टेप के अंदर आपको नजर आ रहा होगा तो यह सुकुरेज इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सुकुरोज ही आगर बैठ सकता है क्योंकि इसके अंदर जो शेप बनी हुई है वह सिर्फ सुकुरेज के लिए बनी हुई है कोई और प्रोड़क्ट इसमें फीटन नहीं होती तो सिर्फ यह फिल्ट सुकुरोज को अपने अंदर आने देगा सुकुरेज सुकुरोज जैसे इसके अंदर आके लगेगी तो थर्ड स्टेप में आप देखो कि सब्स्ट्रेट को यह प्रोड़क्ट में बदल देगा और प्रोड़क्ट क्या क्या बन जाएगी कि आपकी जो सुकुरोज है फ्रुक्तोज में और गुलुकोज में बदल जाएगी तो आप जो चीनी खाते हो वह सुक्रेज इंजाइम फ्रुक्तोज और गुलुकोज में बदलता है और गुलुकोज आप में इनर्जी लेकर आती है आगी बास समय तो यह साइकल है जिससे आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि जैसे काम करता है ठीक है जी तो यह आपका पार्मातोगनोजी का आज के लिए इतना ही काफी है यहां तक किसी बच्चे का कोई पॉइंट कोई क्वेश्चन हो जो समझ नहीं आया वह पूछ लूँँद लेक्चर फार्मासूटिक्स ठीक है बुक का आपकी है जैटर लूँबर हम सिक्स कर रहे हैं सिक्सक्र नम्हों सिक्सक्र जो टॉपिक है वह स्कॉश्ट्री अज हमने स्पॉश्ट्री बेसिज देखनी है इस इन था ही असान आपको इस्टेंड हो जएगा वरना पिर आप अगर सुनने बगार याद करोगे तो आपको यह मुश्किल लगेगा क्या मतलब मैंने आपको कल भी बताया कि अगर आप सीरप तियार कर रहे हैं तो सीरप में liquid हम इस्तमाल करते हैं पानी इस्तमाल करते है medicine को body में पंचाने के लिए तो जब आप liquid इस्तमाल करो उसको vehicle कहते है और जब medicine को body में पंचाने के लिए या body के उपर surface पे लगाने के लिए आप semi-solid का सारा लेते हो तो उसको आप base बोलोगे यहां पर यह स्पोस्ट्री क्योंके semi-solid है solid है इस वज़ा से इसको basis का आगया किसमें हम base इस्तमाल करते हैं ठीक है और प्रोपरटी कल आपने देखी कि यह body temperature पे melt करती है melt करने पे medicinal agent को release करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपने जब स्पोस्ट्री बनानी है और बनाने के लिए आप जब base का इंतखाव करोगे तो base की यह खुस्सियत होनी चाहिए कि वो body temperature पे melt करके medicinal agent को release करें अगर वो body temperature पे melt नहीं कर रही medicinal agent release नहीं होंगे medicinal agent release नहीं होंगे तो वो absorb नहीं होंगे स्पोस्ट्री की जो basis बड़ी गिनी चुनी बेसी हैं क्योंकि हर बेस इस तरह की नहीं होती जो body temperature पे मारे body temperature पे 37 डिग्री पे melt करें तो तीन टाइब की basis ज्यादा तरह हम यूज करते हैं जिन में से एक है जी कोका बटर कोका बटर यानि के चोकलीट के बीजों का जो बटर होता है ना उसको कोका बटर कहते हैं एक गलिसरीन और जेलेटीन को कठा करके बनाई गई गई है और एक polythylene glycol पहला आप देखो स्पोस्ट्री बेसिप क्योंकि बटर का नाम दिया गया तो बटर आपको पता आता है यह फैटी होता है फैट हो कि इसमें इसलिए इसको जाते हैं इसमें क्या है इस के बिज्जों को करके हम यह बटर निकालते पहुंगा मुंपली के चाले हो निकलते इसIP 안ड़न व्हों भी यह एकड़ी सीफाइद के अच्छा ठीको तो यहां पर आप इस वेरी गूड फॉर यूज़ इस वेरी गूड फॉर रेक्टल स्पोस्ट्री क्योंकर यह फैट नेचर का है तो आप याद रखना कि पीनट बटर पीनट बटर कोका बटर का जो स्पोस्ट्री होंगी इसको कभी भी आप उस कैविटी में नी रखते जहां पर म्यूकस हो या जहां पर पानी हो जैसा कि नाख नाख के अंदर नमी होती है तो आप यह वाली स्पोस्ट्री कभी भी नाख में नी रखोगे क्यूब की यदर जो liquid निकर रहा है वह इस oil के साथ मिल जाए गा मिलकि क्या होगा・ कि यह आय सारे के सारा जो उंसा है melt होने के बाद नाक से बार निकलाएगा और आपकी सारी medicine जाया हो तो इसको उस जगा पसे जाया जाता है जहांपर mom मुक्स ना जहां पर वाटर प्रडूश ना हो इसलिए ये जो बेस्ट प्लेश है है वी जीन शुक्ति की वह रेक्टल रेक्टम ठीक है तो यहां पर रेक्टल स्पोस्टि भी कहा जाता है इसको इसको फोर प्रैसरी इस कहते हैं एस पॉस्ति जो वजाइना में रखी जाती है इस वज़ा से यह सूटेबल नहीं है ना वजाइना के लिए ना नेजल के लिए ना यूरीथरा के लिए क्योंके वहां पे म्यूकस के साथ यह इमिसीबल है म्यूकस के लिए पानी ठीक है एंड आफ्र मेल्टिंग लीक आउट ऑफ दी कैविटी तो मेल्ट होने के बाद यह बोड़ी से लीक होगे बाहर आजेगी मैडिसन सारी जाया ठीक है तो यह सिरफ और सिरफ किसके लिए सूटेबल है इस वेरी गूड फॉर रेक्टल स्पोस्टी रेक्टम के लिए जबरदस्ता ही आगे चलो दूसरी आ जाती है जी वाटर मिसीबल यानि वह जो वाटर को पसंद करती है वाटर के साथ मिल जाती है उसमें सबसे पहले जैलेतिन वाटर में अब नाम से जाहर है की जैलेसरीन भी होगी झालेटीन जो जैली आप खाते है कि आपके पास पीकम कंपोज़ेशन क्या अब बनेगी गिलीसरीन वाटर ठीक है ची और जैलेति इन तीनों को जब आप एड करके बनाऊ होगे उसको कहते हैं गलीसरो जैल सब्सक्राइब करती है और यह जो आपकी बोड़ी में वाटर वाले एरिया है वहां पर यह जाकर यह उन्हीं के साथ आप पानी के साथ मिल जाती है और को रिलीज करती है और वो मैडिसन एजेंट लीक नहीं होते बाहिर बलके वहीं पर ही स्लूशन बनके अब्जोर्ब होना शुरू हो जाती है यह आपके पास दी बेस बियंग हाइड्रो फिलीग स्लोली डिजॉल विन एक्वा स्क्रीशन तो यह एक्वा स्क्रीशन में आइस् इसको पॉलिमर वाटर के मालिकूल आपस में जुड़ जुड़ के बड़ा सा स्टक्चर बना दें उसको पॉलिमर कहते हैं जैसा कि यह आपके साथ एक मालिकूल दो मालिकूल तीन मालिकूल चार मालिकूल इस तरह करके पांच मालिकूल यह आपस में जुड़ते जाएं ऐसे हम इनको जुड़ने यह चोटे-चोटे मालिकूल आपस में जुड़के जब एक बड़ा नेट्रक बना दें उसको पॉलिमर कहते हैं ठीक है तो यह लिखा हु का मतलब ज्यादा मर का मतलब वाली ठीक है दे आर कोमनली नोन आस कार्बो वैक्सिस इनको कार्बो वैक्सिस भी कहा जाता है यह आपने टैबलेट्स की कोटिंग के अंदर भी पड़ा था यह क्या कार्बो वैक्सिस दे डोंट मेल्ट बट डिजॉल इन बोड़ी फ्लूइट एंड रिलीज मेडिक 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 तो यह बोड़ी टमपरेश्ट मेल्ट नहीं करते हैं बलके जो बोड़ी से जो लिकवड निकर रह के लगिसित थो आप इसको जब रहा और असान तरीक से बनाना चाथ esté हो तो आप इसको दो हैडिंग उजी डाल सकते ह। इसमें एक कंपोजिशिट की और दूसरा उस एजड़ का अप यह उसको इसी तरह यह आपकी कंपोजिशिटी इसी तरह यह आपकी में यह यहां का composition ठीक है और यह आपका usage है बीच में जो line है अगर आपने composition में ही लिखनी है तो बेशक लिख सकते हैं इसी तरह यह आपकी composition है और यह आपका usage है तो यह नहीं कि दो-दो heading आप यह वाली अगर बना लेते हो तो आपके लिए और heading के साथ याद करना सान हो जेका ठीक है तो आज के लिए फार्मासूटिस का पॉस्ट्री बेसी यहां तक किसी बच्चे को अगर समझ नहीं आई तो बताओ क्लियर है सबको एरो सोल्ड वाला topic तो है ही नहीं आपका एरो सोल्ड तो करने ही नहीं है ठीक होगा अब next lecture सार अब्दुरमान साब का है तो उसके लिए वेट करो अलाफूस्ट